Hello friends, Kiran the knitter पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए बहुत ही सुंदर ओपन वर्क knitting पैटर्न लाई हूँ। फ्रेंड्स, ये पैटर्न बहुत सारे प्रोजेक्ट्स पे आप इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि अपनी जैकेट बना लीजिए, Top बना लीजिए, shawl Stole Muffler पे डाल लीजिए। ये दोनों तरफ से बहुत सुंदर लगता है। ये देखिए, ये इसकी सीधी साइड है और ये इसकी उल्टी साइड है। तो दोनों तरफ जो प्रोजेक्ट इस्तेमाल होते हैं उन पे आप इसको बुन सकते हैं। तो बहुत ही इजी पैटर्न है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको हम बुन के देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसके लिए मैंने 10 नंबर की सिलाइयाँ इसमें यूज़ की हैं अपनी वूल के हिसाब से। अगर आपकी मोटी वूल है तो आप 9 की या 8 की भी पैटर्न के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं 10 नंबर पे ही आपको दोबारा बुन के दिखाऊंगी। बुनना स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मैंने सीधी साइड के फंदे लगा लिए हैं। तो यहाँ पे मैंने ये 16 फंदे डाले हैं। ये जो पैटर्न है ये चार चार के मल्टीपल में चलता है। तो आपको क्या करना है, चार चार करते हुए अपने ये फंदे डालते जाना है। तो जितने फंदे आपको चाहिए होंगे तो आपके सिर्फ चार के मल्टीपल में आएंगे। तो फ्रेंड्स, ये मैंने सीधी साइड के फंदे यहाँ पे लगाए हैं। तो वेरी फर्स्ट रो से ही मैं पैटर्न स्टार्ट कर रही हूँ। तो आप चाहें तो नीचे बॉर्डर वगैरह लगा सकते हैं। तो यहाँ पे पहली सिलाई जो है हमारी सारी सीधी बुन के आएगी। राइट साइड रो वन, सारे फंदे आप यहाँ पे ऐसे सीधे बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। तो ये मैं कर लेती हूँ कंप्लीट, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए, पैटर्न की पहली सिलाई मैंने सीधे बुनते हुए कंप्लीट कर ली है। अब आते हैं इसकी उल्टी साइड में। तो उल्टी साइड की दूसरी सिलाई देखिए कैसे करेंगे। पहला आपका स्टिच रहेगा, आप इसको बुन के लीजिए चाहे उतार के लीजिए, आपकी इच्छा है। तो मैंने ये बुन के ही ले लिया उल्टा। तो ये दूसरा भी ऐसे सीधा ऐसे उल्टा ही बुन लेंगे, यानी कि दो फंदे आपके ऐसे आ जाएंगे। अब बाकी के फंदे आपके देखिए दो बार धागा घुमाते हुए सारे फंदे आप बुनेंगे। इसमें दो दो बार बुनना आपको उल्टा ही है, पर दो बार धागा लपेटते हुए सिलाई पर फंदा ऐसे करेंगे। तो ये दो फंदे हम नॉर्मल बुने बुनेंगे उल्टे, बाकी सारे जो हैं ये हम धागा घुमाते हुए बुनेंगे। तो ये मैं बुन लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, सारे फंदे जो हैं मैंने दो बार धागा घुमाते हुए बुन लिए हैं। बाकी ये दो फंदे लास्ट के जैसे हमने स्टार्टिंग में बुने थे वैसे ही बुनेंगे, सिंपल उल्टे। तो ये दूसरी सिलाई हमारी पैटर्न की कंप्लीट होती है। सीधी साइड में है ये पैटर्न की तीसरी सिलाई है। तो आप अपना ये स्टिच कैसे भी ले सकते हैं, मैं बुन के ले रही हूँ। एक फंदा सीधा सिंपल बुन लेंगे ऐसे। तो यहाँ पे क्या करेंगे, दो फंदे ऐसे बुनने के बाद धागा अपनी तरफ इसको ले आएंगे, क्योंकि यहाँ पे हमारा देखिए ऐसे होगा तो ये हमारे आ जाएगा, एक फंदा बढ़ेगा यानी कि जाली आएगी। तो बाकी के हम क्या करेंगे, चार फंदे ये सीधे इसको ऐसे करेंगे, चार फंदे जो हैं ऐसे कर लेंगे। इनका मतलब कि जो दो बार धागा लपेटा हुआ है ये हम सीधा कर लेंगे। तो चार फंदे इधर को लेंगे। ये करने के बाद उसके बाद हम ये दो फंदे जो हैं ये इन दो फंदों के ऊपर से ऐसे इजीली हो जाता है, ऐसे निकाल देंगे। यहाँ पे देखिए दो फंदे हमारे यहाँ पे हमने ऊपर से निकाल दिए हैं, ये ख़त्म हो गए दो फंदे, तो हमारे दो फंदे बचे, तो हमें दो फंदे बड़े हुए भी होने चाहिए। इसीलिए फ्रेंड्स ये धागा हम आगे लाए हैं, यहाँ पे जाली आएगी। ये देखिए ये ऐसे करेंगे तो सीधा बुनेंगे तो एक फंदा यहाँ पे हमारा बढ़ गया है। एक हमने बुन लिया सीधा, दूसरा सीधा बुन लिया। अब क्या करेंगे, अब देखिए इधर से हमने एक फंदा बढ़ा लिया है, तो इधर वाले ये दो फंदे जो हैं इसके साथ एक फंदा हमें और बढ़ा हुआ चाहिए। और नेक्स्ट फिर हम यहाँ से फिर वैसे करेंगे तो एक फंदा इधर भी बढ़ा हुआ चाहिए। तो देखिए कैसे करेंगे, धागा अपनी तरफ लाएंगे, एक बार सिलाई पर से और घुमाएंगे ऐसे। तो यहाँ पे क्या होगा, ये देखिए जब हम ऐसे बुनेंगे तो एक और दो फंदे बढ़ जाएंगे। दो बार यार्न ओवर इसमें हमें करना है। तो ये मैंने कर लिया है। अब हम फंदे निकाल लेंगे फिर से ऐसे चार, जैसे हमने पहले किया है। बहुत सिंपल है ये। चारों फंदे हम इधर ले लेंगे जैसे पहले किया, दो फंदे ऊपर से निकाल देंगे। बाकी बुनने का तरीका वैसे ही रहेगा। थोड़ा सा देखिए ये हम दो फंदे ऐसे ऊपर से निकाल दिए हमने, ऐसे दो फंदे ऊपर से निकाल दिए हैं। दो फंदे देखिए दो बार हमने यार्न ओवर कर लिया है, तो यहाँ पे फिर ये दो फंदे बुन देंगे। अभी मैं आपको दिखाऊंगी। दो फंदे पहले हम ये सीधे बुन लेते हैं। ये देखिए ये मैंने सीधे बुन लिए हैं। यहाँ पे आप देखेंगे कि ये दो फंदे हमने सीधे बुने थे, एक यार्न ओवर हो गया, दो यार्न हो गया, यानी कि दो फंदे हमारे यहाँ पे बढ़ गए हैं। तो फिर से हम ऐसे रिपीट करते जाएंगे, धागा अपनी तरफ लाएंगे, एक बार सिलाई पर से ऐसे घुमा देंगे। तो ये देखिए आप ऐसे जब बुनोगे तो एक ये और एक ये, दो फंदे आपके बन जाएंगे। तो फिर से ये चार फंदे हम सीधे करेंगे। ये वाला तरीका ऐसे का ऐसे ही है। तो इधर वाली सिलाई पे लेंगे। मैं सारा बुन के इसलिए आपको दिखा रही हूँ कि आपको इजीली ये समझ में आ जाए। ये दो वाले फंदे दो के ऊपर से ऐसे निकाल देंगे, ये देखिए ऐसे। अब दो बार यार्न ओवर हो चुका है, यहाँ पे दो फंदे बढ़ गए हैं इधर को। ये देखिए अब यहाँ पे देखेंगे आप, एक और ये दो, एक सीधा बुन लिया मैंने और यहाँ पे एक बार सीधा बुन लिया। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स इधर वाली साइड हमने एक फंदा यहाँ पे बढ़ाया था, तो यहाँ पे भी हमें लास्ट में भी एक फंदा बढ़ाना है। धागा अपनी तरफ लाएंगे और ये फंदा सीधा बुनेंगे, ये देखिए ऐसे, तो अपने आप एक फंदा अपने आप यहाँ पे इंक्रीज़ हो जाएगा। यहाँ हमें सिर्फ साइडों पे एक इधर और एक इधर बढ़ाना है और बीच में हमें दो दो बार ये यार्न ओवर लाना है। तो ये हमारी तीसरी सिलाई जो है इसकी ख़त्म होती है।
रॉन्ग साइड में है, ये इसकी चौथी सिलाई है तो चौथी सिलाई देखिए कैसे करेंगे। ये आपका स्टिच है, अपने हिसाब से बुनिए, दूसरा फंदा भी हम उल्टा बुन लेंगे। ये देखिए, ये हमारे पास सिंगल ही है यहाँ पे तो ऐसे हम ये उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। सिलाई सारी ये उल्टी आएगी, ये देखिए ऐसे थोड़ा सा बुन के बता देती हूँ। अब यहाँ पे देखिए आपके दो बार यार्न ओवर है, एक ये है एक ये है। इसको कैसे बुनेंगे इसको ध्यान से देखिए। ये मैंने एक बार बुन लिया, इसको ऐसे निकाल दिया, एक बार आपका और है तो इसको हम बैक लूप से बुनेंगे, इधर से पीछे से इसको ऐसे बुन लेंगे तो आपका अच्छा सा आ जाएगा जी। ये देखिए ऐसे, और उल्टा बुना भी जाएगा। तो सारे फंदे उल्टे ही बुने जाएंगे, बस यहाँ पे थोड़ा सा तरीका अलग है। ये देखिए फिर से दिखाती हूँ, ये उल्टा बुन लिया, ऐसे निकाल दिया, एक हमारा और है ये, तो ये हम इधर से ऐसे करके बैक लूप से यानी कि बुन देंगे उल्टा। ये उल्टी सिलाई हमारी ऐसी आएगी। इसमें नेक्स्ट एक सिलाई ऐसी और आएगी, वो मैं आपको पूरी नहीं दिखाऊंगी क्योंकि मैंने ये अच्छी तरह से आपको दिखा दी। चार सिलाइयाँ फ्रेंड्स हमारी इसमें कंप्लीट होती हैं। चार सिलाइयाँ कंप्लीट होने के बाद आप इसको थोड़ा सा ऐसे खींच लेंगे पैटर्न को। अब आप देख सकते हैं कि चार सिलाई में सिलाइयाँ डालते ही फ्रेंड्स आपका पैटर्न कितना बड़ा बन गया है, बहुत जल्दी जल्दी बन के आता है। तो आ, थोड़ा सा इसमें फ़र्क है। देखिए अब हम पहले हमने चार सिलाइयाँ यहाँ डाली हैं, अब थोड़ा सा चार सिलाइयाँ आगे डालेंगे, थोड़ा सा फ़र्क आएगा जगह का, बस मैं वो आपको बता दूँगी आगे, बहुत ईजी है। सीधी साइड में है पाँचवीं सिलाई, सारी सीधी बुनते हुए करेंगे जैसे हमने पहली सिलाई करी थी। अब सिर्फ पैटर्न की जगह चेंज होगी और कुछ नहीं रहेगा इसमें। ये देखिए ये सीधे बुनते हुए पूरी सिलाई मैं कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ। रॉन्ग साइड में है ये इसकी छठी सिलाई है। तो फ्रेंड्स छठी सिलाई जो है दूसरी सिलाई की तरह आएगी, जैसे मैंने आपको तभी बता दिया था। तो ये दो फंदे हम उल्टे सी उल्टे बुन लेंगे सिंपल, और बाकी फंदे हमारे ऐसे दो बार धागा घुमाते हुए आएंगे। Same to same row two की तरह बनाएंगे इसको। ये सारे यहाँ पे धागा घुमाते हुए आ जाएंगे और लास्ट के दो फंदे हम सिंपल, जैसे हमने ये दो फंदे बुने हैं ये ऐसे बुन लेंगे। सेम टू सेम आपको दो दो नंबर सिलाई की तरह ये सिलाई कंप्लीट करनी है। देखिए फ्रेंड्स छठी सिलाई मैंने कंप्लीट कर लिया, आप देख सकते हैं रो टू की तरह सेम टू सेम बनाई है मैंने। अब आते हैं इसकी सातवीं सिलाई पे। सातवीं सिलाई फ्रेंड्स देखिए कैसे बनाएंगे। ये आपका स्टिच है, सीधी साइड है, सातवीं सिलाई है, तो ये आपका सिंपल एक आप सीधा बुनेंगे। ये दो फंदे तो आपको हर बार सीधी साइड से ऐसे ही बुनने हैं। आगे फ्रेंड्स देखिए आपके आ गए हैं ये वाले धागा घुमाए हुए दो बार ये फंदे। तो अब हमें क्या करना है, यहाँ पे मैं आपको दिखा देती हूँ। दो फंदे ही हम निकाल लेंगे बस, क्योंकि यहाँ पे अब हमारी जगह चेंज होगी। पहले हमने ये वाला डिज़ाइन यहाँ डाला है, अब ये वाला डिज़ाइन इन चार फंदों पे आएगा। तो इन दो फंदों का क्या करेंगे हम, देखिए आप ध्यान से।
ये मैंने दो फंदे, इसमें मैंने धागा आगे नहीं किया है क्योंकि यहाँ पे मेरे को जाली नहीं डालनी है। आप ध्यान दीजिए कैसे नहीं करना है। ये दो फंदे हैं आपके, एक जैसे ऊपर से हमने निकाल दिया तो आपका सिर्फ एक ही फंदा यहाँ पे घटा है, तो यहाँ पे इधर हमें जाली नहीं डालनी है। ध्यान दीजिए, सिंपल मैंने बुना है, यहाँ जाली नहीं डाली है। अब यहाँ दो बार हम जाली डालेंगे, दो बार धागा घुमाएंगे तो एक इधर के फन, इधर फंदे की जाली हो जाएगी, यानी कि ये एक फंदा रह गया था, ये दो इधर के हो जाएंगे और एक इधर वाले उसमें जाली आ जाएगी। तो ऐसे ही आपको करना है, ध्यान दीजिए। यहाँ पे हम एक, दो, तीन और ये चार, फिर हम आगे वैसा का वैसा बनाएंगे। अब ये जो देखिए ये पैटर्न यहाँ पे आया था, अब ये बीच में आएगा, सिर्फ जगह चेंज हो जाएगी, बुनने का तरीका वैसे का वैसा ही रहेगा। ये देखिए दो फंदों के ऊपर से थोड़ा सा मैं आपको बताऊंगी, बाकी मैंने पहली जो वो सिलाई थी तीसरी वो अच्छी तरह से क्लियर कर दी थी ताकि आप इजीली बना लें। पूरा तीसरी सिलाई अच्छी तरह से बता दी थी मैंने। ये देखिए दो फंदे मैंने ऊपर से निकाल दिए, यहाँ दो बार मैंने धागा घुमा लिया है। अभी मैं बुन के दिखाती हूँ, फिर पता चलेगा आपको। ये देखिए दो फंदे हम ये बुन लेते हैं। ये अच्छी तरह से निकला नहीं है, मैं एक मिनट देख लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स अब ये अच्छी तरह से हो गया है। कई बार आपस में फंदे फंस जाते हैं तो आपको ध्यान से करना है। तो यहाँ पे ये सीधा फंदा बुनेंगे, ये देखिए ऐसे सीधा फंदा मैंने बुन लिया है, फिर दूसरा फंदा भी मैंने सीधा बुन लिया। अब मैं आपको दिखाती हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं दो फंदे हमने सिंपल बुने, फिर हमने दो फंदों को एक से ऊपर एक निकाल दिया। इसके साथ ये देखिए ये वाले फंदे के साथ इधर ये बढ़ गया है, अब इधर वाले फंदे के साथ ये बढ़ गया है और नेक्स्ट ऐसे ही बढ़ते जाएंगे। ये देखिए दो फंदे बढ़े हैं आपके, एक दो। अब क्या करेंगे, फिर से वैसे करेंगे, धागा अपनी तरफ एक बार घुमा लेंगे सिलाई पर से, चार फंदे खोल लेंगे। मैं ये आपको बता ही देती हूँ सिलाई ताकि इसको इजीली आप कंप्लीट कर लें। चार फंदे खोल लेंगे, ये मैंने खोल लिए और दो फंदे ऊपर के इसके ऊपर से ऐसे निकाल देंगे। ये देखिए, और यहाँ पे दो फंदे ऐसे बुन लेंगे। ये देखिए एक और ये दो फंदे बीच में बढ़ गए हैं। और फिर से ऐसे करेंगे, धागा दो बार घुमाएंगे, मतलब कि घुमा लेंगे, दो आपके आने चाहिए, एक और ये दो। अब यहाँ पे फिर से आपके पास सिर्फ ये धागा घुमाए हुए दो ही फंदे रह जाएंगे। तो इसको ऐसे करेंगे जैसे हमने स्टार्टिंग में किया है, एक पर से एक निकाल दिया ऐसे।
तो यहाँ एक सिंगल फंदा बुन लेंगे ऐसे ही सीधा। ये देखिए यहाँ पे एक और ये दो फंदे आपके बढ़ गए हैं। यहाँ आपको पहले हमने जैसे नहीं यहाँ जाली डाली है, यहाँ भी आपको जाली डालने की ज़रूरत नहीं है। तो आप फंदे गिनेंगे तो आपके फंदे पूरे ही होंगे, कोई भी फंदा आपका घटेगा नहीं। तो यहाँ पे ये मैंने इसमें सातवीं सिलाई फ्रेंड्स पूरी कर ली है। रॉन्ग साइड में आठवीं सिलाई है इसकी। ये देखिए वैसे कि वैसे ही जो हमने चौथी सिलाई की थी वैसे ही ये भी आएगी। ये देखिए ध्यान से थोड़ा सा बताऊंगी मैं आपको। ये दो फंदे वैसे ही आ गए हैं, तो इसको एक को हमने बुन लिया, इसको उतार दिया, और ये नेक्स्ट फंदा है जो इसको हम थोड़ा सा ऐसे करके ये पिछली साइड से बैक लूप से बुन लेंगे। इसको हम बैक लूप से ऐसे बुन लेंगे। बहुत इजी है ये, सारे फंदे इसमें उल्टे बुने जाएंगे, बस आपको ये वाला फंदा जो है इसको यहाँ ध्यान से बैक लूप से बुन लेना है। तो ये मैं रो कंप्लीट करती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, रॉन्ग साइड की आपकी आठवीं सिलाई कंप्लीट हो चुकी है। अब मैं आपको सीधी साइड से दिखाती हूँ। तो इस सिलाई के बाद आपको थोड़ा सा ऐसे पैटर्न को खींच लेना है ताकि ये अच्छी तरह से हो जाए। अब आप देख सकते हैं कि आठ सिलाइयों में फ्रेंड्स आपका पैटर्न जो है कितना बड़ा बन के आ गया है। तो यहाँ से आपका बिल्कुल भी खींचा नहीं जाएगा पैटर्न, बहुत बढ़िया आ जाएगा, साइडों से भी सिंपल आएगा। तो आप देख सकते हैं कितना बड़ा पैटर्न ये बन के आया है। तो आपको क्या करना है फ्रेंड्स, जो मैंने आठ सिलाइयाँ आपको बुन के बताई हैं बहुत इजी, वो आपको आगे आगे बुनते जाना है तो आपका ऐसा ऐसा बहुत सुंदर ओपन वर्क knitting पैटर्न तैयार हो जाएगा। तो अब आप किसी भी अपने प्रोजेक्ट पे इसको बुनिए और please subscribe, like and share. Thank you.